उधारन दो एक किताब दस प्रतिशत की छूट पर 45 रुपए में बेची गई किताब पर कितना मूल्य छपा होगा उधारन दो हल प्रश्ट में हमें दिया गया है कि किताब पर 10 प्रतिशत की छूट है तो हम क्या कहेंगे दस रुपए की छूट 100 रुपए अंकित मूल्य पर 100 रुपए अंकित मूल्य पर यदि 100 रुपए अंकित मूल्य पर 10 प्रतिशत की यदि हम छूट कहते हैं तो हम कहेंगे 10 रुपए की छूट 100 रुपए अंकित मूल्य पर तो उसका विक्रे मुल्य ग्याद किया जा सकता है इस इस्तिती में उसका विक्रे मुल्य कितना होगा उसका विक्रे मुल्य बराबर हो जाएगा सो रेंड दस याने कि अंकित मुल्य माइनस उसमें हम रेंड कर देंगे कितना छूट को तो हमें मिल जाएगा यहाँ पर 90 रुपए अब यदि हम तुलना करें तो हमें क्या प्राप्त होगा तुलना करने पर हम देख सकते हैं कि किसकी किसकी हम तुलना करेंगे विक्रे मुल्य और अंकित मुल्य की तो विक्रे मुल्य जब 90 है तब अंकित मुल्य कितना है? 100 रुपए और प्रश्ण में हमें विक्रे मुल्य कितना दिया है? 45 रुपए तो हमें यह ज्यात करना है कि 45 रुपए विक्रे मुल्य की स्थिती में अंकित मुल्य कितना होगा? इसके लिए हम जबकी जमा लेते हैं कि जब किताब 90 रुपए में बेची जाती तो उसका अंकित मुल्या कितना होता? 100 रुपए होता तो पहले क्या निकाल ले? पहले एक रुपए का निकाल लेते हैं तो एक रुपए में बेचे जाने पर अंकित मुल्या कितना हो जाएगा? बराबर होगा 100 बटे 90 रुपए चलिए आगे हल करते हैं हमने देखा था कि एक रुपए में बेचे जाने पर अंकित मुल्य कितना हुआ था? अंकित मुल्य हमें प्राप्थ हुआ था अंकित मुल्य बराबर हमें मिला था 100 बटे 90 रुपए तो अब हमें कितने के लिए ग्याद करना है? 45 रुपए के लिए क्योंकि प्रश्ण में उसका विक्रे मुल्य दिया हुआ है 45 रुपए 45 रुपए में बेची गई तब अंकित मुल्य तब अंकित मुल्य बराबर कितना हो जाएगा? हमने एक के लिए निकाल रखा है 100 बटे 90 तो 45 के लिए उसमें कितने का गुणा हो जाएगा? 45 का हल करेंगे? यदि हम इसको हल करते हैं तो 15 के पाहड़े से कर ले 15 शक्के 90, 15 तिया 45 और फिर 3 के पाहड़े से ही हल हो जाएगा 3 एकम 3, 3 दूनी 6 और 100 बटे 2 हमें मिल रहा है इसका मतलब हम इसको लिख सकते हैं 50 रुपए तो हमें क्या मिला? अतह किताब पर छपा मूल्य मिल लेगा हमको कितना है? 50 रुपए होगा इस प्रकार प्रश्न हल हुआ करके देखें पहला 800 रुपए मूल्य की एक साड़ी 15 प्रतिशत बटे पर बेची जाती है साड़ी का विक्रे मूले ग्याद कीजिए दूसरा सेल के दौरान एक दुकान सभी वस्तूओं के अंकित मूल्य पर 15 प्रतिशत बट्टा देती है 1750 रुपए अंकित मूल्य वाले एक जीन्स और 650 रुपए अंकित मूल्य वाले एक कमीस को खरीदने के लिए किसी ग्राहक को कितना भुक्तान करना पड़ेगा तीसरा माही एक जोडी जूते किसी सेल से खरीद कर लाया जिस पर दिये गए बट्टे की दर 20 प्रतिशत थी यदि उसके द्वारा भुक्तान की गई राशी 1200 रुपए है तो जूते का अंकित मुल्य ग्याद कीजिए